हेलो एब्रीवन आज मैं बहुत ही संदार पोड़क्स का रिव्यू लेकर आया हूँ और इस पोड़क को देखने के बाद इस पोड़क को समझने के बाद मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ ये इस पोड़क को कैसे यूज करे हमारा नीम और काली मीर्च ये क से पहले इसके फाइदे के बारे में बयात करो तो यह रक्त को साफ करके सरीर में पानी के उचित संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है यह सरीर में पाचन और पोसक तत्यों के और शोशक को बढ़ा कर वजन को कम कर यानि वजन को निरंतन करने में मदद करता है इसमें एंटी अक्षिडेंट गुन होते हैं जो तौचा की फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बजाते हैं और जुडिया महीन रिखाएं और तौचा की बढ़ती वाव को रोकने में मदद करता है या सरीर को डिटिक्सफाई करके एंजाइम सोराइसीस और तौचा की सूजन जैसे बहुत सारे लोगों खाज घुझली होता है उनको भी आप नेम पलस काली मिर्च को बहुत ही संदार तरीकेसे दे सकते ही क्योंकि यह जैसे बहुत सारे लोगों की सौराइसिस हो गया या आज खुझली हो गया, तो वह बहुत आसानी के साथ ुआ इसको योज करके और इसके चीजे बात करूँ तो इंचाय में बहुत सारे लोगों को यह मदद करता है, यह रूमेटिक जडर्द गठिया में जोरों का सूजन को कम करने में बहुत ही लवदाइक है दूसरी चीजे अगर मैं बात करूँ तो यह साइंस और नाग में जमाओ जैसे बहुत सारे लोगों штраш लेने भी तक्लिफ होते तो उसमें भी ये बहुत ही आसानी के साथ मदद करता है और यह मैं पहले ले आप बताया गैठिया अच्छी तरीके से बढ़ता है या हमारे बड़ी के प्री रैडिकल और जितने भी बड़ी में ड्यटॉक्स चुबर निकालता है जानि सिद्धी सिंपल है आपके ब्लॉड को यह प्रॉपर किलियर करता है कि ब्लॉड को सूध करता है अगर रप नीम प्लस कालीमिर्च को में निक्स पोड़क के साथ तब तक के लिए खुश रहे सौस्ट